Hello student, welcome to College Book. तो गाइज आपने थंबनेल में देखा होगा कि बीसीए फर्स्ट ईयर के बारे में हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो जो बीसीए फर्स्ट ईयर है, बीसीए फर्स्ट ईयर के पासिंग मार्क्स क्या रहेंगे, आ, हम उनके बारे में यहाँ देखेंगे एवरी सब्जेक्ट का। तो guys BCA first year, BCA first year, तो देखो ज़्यादा बीसीए फर्स्ट ईयर के जो आपके पेपर हैं वो पेपर होते हैं हंड्रेड नंबर के। जैसे कि अगर हम बात कर लेते हैं, सबसे पहले मैं आपको एक पेपर के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी, बाकी जो पेपर है उनकी प्रोसेस सेम ही रहती है। तो मेन जो सबसे टिपिकल पेपर होता है वो होता है बीसीए का मैथ का पेपर, तो काफ़ी टिपिकल है सभी बच्चों के लिए। तो अगर देखो हम मैथ के पेपर की बात करते हैं, मैथमेटिक्स, मैथ का जो पेपर है गाइज ये आपका होता है हंड्रेड नंबर का, सौ नंबर का पेपर होता है, जिसमें से आपको पासिंग मार्क्स मिनिमम आपको जो पासिंग मार्क्स है वो पासिंग मार्क्स आपको लाने होंगे फोर्टी परसेंट। फोर्टी परसेंट आपके क्या है इसमें पासिंग मार्क्स है, यानी कि अगर आपको भी मैथ का जो पेपर है वो क्लियर करना है तो उसके लिए आपको सौ में से आपके चालीस नंबर आने चाहिए। चालीस नंबर मतलब फोर्टी परसेंट अगर आपकी बन रही है तो आपका जो पेपर है वो क्लियर हो जाएगा। इन केस आपकी फोर्टी परसेंट नहीं बन रही है तो आपका जो पेपर है वो बैक हो जाएगा, बैक में काउंट होगा। नेक्स्ट ईयर आपको ये पेपर जो है ना फिर से देना पड़ता है कि चालीस परसेंट अगर नहीं आते हैं, क्योंकि देखो गाइज आपकी अगर हम बात करें एक एक पूरे कम्प्लीटली डिटेल तो फोर्टी परसेंट तो आपको पासिंग मार्क्स ही होते हैं। हम बात करें यूनिट वाइज जो है सौ नंबर किस तरह डिवाइड होता है, तो जो सौ नंबर है यहाँ देखो गाइज आपकी आएंगी यूनिट फाइव, यूनिट फाइव होंगे। यूनिट फाइव में से आपको एवरी यूनिट जो है वो होगी ट्वेंटी नंबर की, यानी कि एक यूनिट जो है वो ट्वेंटी नंबर की आएगी आपके first second third and fourth और फिफ्थ, तीनों की तीनों जो यूनिट है बीस बीस नंबर की होंगी। साथ में ही बीस नंबर में अगर हम बात करें कि आपके दिमाग में चीज़ आ रही होगी कि अगर हम क्या करें चालीस नंबर ला, चालीस परसेंट मतलब चालीस नंबर ही हो गए एक टाइप से, तो चालीस नंबर लाने के लिए हम दो यूनिट अगर कवर करते हैं तो हम पास हो सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि जो अगर आप सिर्फ दो ही यूनिट क्लियर करके जाते हो तो दो यूनिट से आपकी कंप्लीट अगर फोर्टी है तो फोर्टी तो बन रहे हैं, लेकिन फोर्टी अगर आप फोर्टी नंबर का ही अटैम्प्ट करोगे तो आपके फोर्टी में से फोर्टी नंबर नहीं आते हैं। तो देखो अगर आपको सिर्फ और सिर्फ पास होना है, मैं सिर्फ पास वाले बच्चों के लिए है, परसेंटेज हम बना सकते हैं पाँच, जिसको पाँच के पाँच मिनट पढ़नी है उनके, लेकिन ये वीडियो सिर्फ उन बच्चों के लिए है जिनको सिर्फ पास होना है मैथ में। क्योंकि क्या होता है ना कि बीसीए के जो बच्चे होते हैं वहाँ बीए के बच्चे भी होते हैं, बीसीए में, बीए में जो आर्ट्स जिनका बैकग्राउंड होता है, इलेवन ट्वेल्थ में जिनके पास इलेवन ट्वेल्थ में कॉमर्स बैकग्राउंड होता है, उनके लिए मैथमेटिक्स टिपिकल होता है। साइंस वाले बच्चे जो होते हैं वो कवर कर लेते हैं उसको, क्योंकि उनके पास इलेवन ट्वेल्थ में मैथ होता है, और जो बीसीए फर्स्ट ईयर का जो मैथ है वो इलेवन ट्वेल्थ वाला कंप्लीट मैथ है।
तो उनको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आती है। मेन प्रॉब्लम आती है arts background and commerce background के स्टूडेंट के लिए। तो आर्ट्स और कॉमर्स बैकग्राउंड के जो बच्चे हैं उनके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है जो 2023 में जिसने इनरोल लिया है बीसीए फ़र्स्ट ईयर में, उनके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि आपको जो सेकंड ईयर है, आपको सेकंड ईयर में मैथ नहीं पढ़ना पड़ेगा, सेकंड ईयर से मैथ को हटा दिया गया। तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ चैलेंजिंग पार्ट है फ़र्स्ट ईयर। आपने फ़र्स्ट ईयर में मैथ क्लियर कर लिया तो आगे आपको ना सेकंड ईयर में मैथ ना पढ़ना पड़ेगा, ना ही थर्ड ईयर में मैथ आएगा, आपके फाइनल में भी मैथ नहीं आएगा। तो इसके लिए आपको फ़र्स्ट ईयर में ही इस सब्जेक्ट से पीछा छुड़ाना है ले दे के कि हमें बस इतना पढ़ना है कि फ़र्स्ट ईयर में जो मैथ है क्लियर हो जाए, आपको सेकंड ईयर में बैक का पेपर नहीं देना पड़े। तो गाइस उसके लिए आपको कम से कम तीन यूनिट पढ़नी होंगी, ठीक है, क्योंकि तीन यूनिट अगर आप कंप्लीट करते हो तो तीन यूनिट से ही आप पास हो सकते हो, क्योंकि दो यूनिट से हम नहीं हो सकते, क्योंकि दो यूनिट का मतलब है सिर्फ चालीस नंबर, और चालीस नंबर का आप ऐसे चाहे कंप्लीट चालीस में से चालीस करके आओगे तो भी आपके पूरे के पूरे नंबर नहीं मिलेंगे, है ना। तो आपको कम से कम तीन यूनिट पास होने के लिए पढ़नी ही पड़ेंगी। अब कौन सी तीन यूनिट पढ़नी पड़ेंगी इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको ज़रूरत है कि हमें बताओ कि वो कौन सी सबसे इजी थ्री यूनिट होंगी जिनको हम कवर करके पास हो सकते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे कमेंट करके बताना कि इस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, तो मैं नेक्स्ट वीडियो इसी टॉपिक पर अपलोड करूँगी, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना। और गाइज अभी तक भी अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखो ये थे मैथ के सब्जेक्ट की बात। जो मैथ का पेपर है उसमें फोर्टी परसेंट, बाकी बीसीए के जो एन एस सब्जेक्ट है उन सब में भी फोर्टी परसेंट आपको पास होने के लिए चाहिए। यानी कि आप कोई भी थ्री यूनिट पढ़ो या फाइव यूनिट पढ़ो या फोर यूनिट पढ़ो, लेकिन आपको पासिंग मार्क्स के लिए फोर्टी परसेंट तो लाने ही होंगे। एक चीज़ और सुन लीजिए आप, यहाँ पर जो सब्जेक्ट आपको गाइस टिपिकल लगता है ना, कि हम वैसे बेसिकली अगर देखें तो मैथ ही सबसे टिपिकल पड़ता है, तो आपको क्या करना है, फर्स्ट ईयर में जिस पेपर टिपिकल लगता है उसको इसी टाइम क्लियर करो पास करके, क्योंकि जब हमारी रेगुलर क्लासेस लगती हैं तो उन रेगुलर क्लासेस के अंदर जब हम पास नहीं कर पा रहे हैं तो नेक्स्ट ईयर जब आप जाओगे सेकंड ईयर में तो वहाँ तो क्लासें भी नहीं लेती, आप सेकंड ईयर की क्लास अटैम्प्ट करोगे कि वापस मस्त जो फर्स्ट ईयर में मैथ की क्लास अटैम्प्ट करोगे, तो इसलिए अभी इससे पीछे छोड़ा, ठीक है ना। तो आपको सिर्फ थ्री यूनिट करनी है पासिंग मार्क्स के लिए, और वो थ्री यूनिट में भी गाइज मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी, तो आप सिर्फ वही क्वेश्चन कर लीजिए, आप पास हो जाओगे। यानी कि देखो गाइज, क्वेश्चन जो आने का तरीका है मैं आपको वो बताऊंगी, नहीं कि एज इट इज़ क्वेश्चन नहीं बनते हैं, लेकिन मैं आपको पैटर्न बता दूंगी कि इस टाइप का क्वेश्चन है, तो उस टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चन को आप सोल्व कर लीजिए, तो इन दोनों टॉपिक पे वीडियो नेक्स्ट टाइम बनाएंगे। ध्यान रखना फोर्टी परसेंट आपको मिनिमम चाहिए पासिंग मार्क्स के लिए। बीसीए फर्स्ट ईयर है, चाहे वो बीसीए सेकेंड ईयर हो या फिर बीसीए थर्ड ईयर हो, आपके एवरी सब्जेक्ट में minimum forty percent passing marks चाहिए। तो वीडियो पसंद आए तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को अगर अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है और बीसीए से रिलेटेड आपको मोर इन्फॉर्मेशन चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए, खासकर मैथ के, मैं खुद मैथ पढ़ाती हूँ तो मैथ के ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी, कोशिश करूँगी बाकी सब्जेक्ट के भी अगर आपको प्रोवाइड करा पाई तो, तो उसके लिए। और साथ में अगर आपको पूरा मैथ से रिलेटेड जितने भी टॉपिक हैं यूनिट वाइज पाँच यूनिट, उन यूनिट वाइज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सॉल्यूशन भी चाहिए तो आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। तो सब्सक्राइब कर जाना जाते जाते। Thank you for watching.